ब्रादवे तहडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा हकीकत दी उडान जिसमें सक्सेस्फुल जा रही है उसके कारण यह भी है कि आप यूएस विदाव टाइलेट्स नहीं है तो आपके पास आयल्स होना ही चाहिए यह उसके अगेंस्ट एक स्ट्रोंग अकेडमिक होना चाहिए यह उनकी यूनिवरस्टी और कॉलजी ने काफी हद तक टफ कर दि जिस तरह से यूएस अपने पुराने स्टुडेंट्स को पुराने काउंट को पूरा करना चाहता है तो यह एक राइट समय है यूएस में अपना इन्वेस्टमेंट करने का और इसमें आयल्स कोर की कोई बहुत बड़ी रिक्वार्मेंट नहीं होती है आपको पास 6 बैंड भी overall acceptable हो जाते हैं आपके पास confidence होना चाहिए अपने आपको present करने का अपनी interview का और benefit बहुत सारे है एक तो visa लंबा मिल जाता है 5 साल तक का secondly आपको fees जो है वो किष्टों में देनी होती है और वो भी visa लगने के बात देनी होती है तो visa लगने से पहले पहले जो आपके हैं वो 50-60,000 के आसपास आमोमन रहते हैं जिसमें आपकी service fee है, embassy fee है, i20 charges है और rest जो process है वो काफी हद तक smooth है in present environment. So what I advise you कि जो बच्चे US करना चाता है वो बिल्कुल इस समय को गवाए ना, तुरंत ब्राडवे की team से मिलें और September intake को target करें और timely वहां पर पहुंचने की कोशिश करें, अपने profiles को लेके आप team के साथ detail में discuss कर सकते हैं और भी फिकर होकर apply कर सकते हैं, इस channel के जरिए regular update आप से share करता हूँगा और इस scenario चल रहे success rate में अपना भी काम करवाले, ये मेरी final advice है, आगे भी इस channel के जरिए update रिसीव करते रहेंगे, चैनल को subscribe करके रखें, आने वाले दिनों में कौन सी universities, कौन सी colleges, कौन सी states में आप US में जाके अपना future देख सकते हैं, इसके उपर लगातार आ अड़े विदेश जान देश उपने अनु देवेगा हकीकत दी उडान